Good morning student, class six, हम पढ़ रहे थे बाल राम कथा। आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर ट्वेंटी एट। इससे पहले ट्वेंटी सेवन तक हम पढ़ चुके हैं कि राम जो है वनवास जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और वनवास के लिए चले जाते हैं और सुमंत्र जो है लौटकर राजा दशरथ के पास आते हैं और सुनाते हैं और वहाँ उनका हाल उन्हें सुनाते हैं। उन्हें अब जब बना जब वो सुमंत्र जो है आ करके सब हाल रा, राजा दशरथ से कहते हैं तो राजा दशरथ कहते हैं मैं वहाँ जाऊँगा और मैं उन्हें मनाकर लाऊँगा, प्रार्थना करूँगा कि वे गद्दी संभाले, मैं दास बनकर रहूँगा। भरत बहुत उत्तेजित हो गए थे, स्वयं पर नियंत्रण नहीं रख सके। बोलते बोलते उनकी सांस उखड़ने लगी, वे चकरा कर धरती पर गिर पड़े और सुध बुध लौटी तो भरत रानी कौशल्या के महल की ओर चल पड़े और उनसे लिपट कर बच्चों की तरह बिल खिलाकर बिलख कर रोए और उनके चरणों में गिर पड़े। कौशल्या आहत थी और उन्होंने कहा, पुत्र तुम्हारी मनोकामना पूरी हुई, तुम तो चाहते थे जो चाहते थे वो हो गया और राम अब जंगल में है, अयोध्या का राज तुम्हारा है। मुझे बस एक दुख है, कैकेयी ने राज लेने का जो तरीका अपनाया वह अनुचित था, निर्मम था। तुम राज करो पुत्र, पर पर मुझ पर एक दया करो, मुझे मेरे राम के पास भिजवा दो। भरत ने रा, भरत ने रानी कौशल्या से क्षमा मांगी और सफाई दी। रानी कैकेयी के व्यवहार पर ग्लानि व्यक्त की और कहा, राम मेरे प्रिय अग्रज हैं, मेरे बड़े भाई हैं, मैं उनका अहित सोच भी नहीं सकता, मैं निरपराध हूँ। और कौशल्या ने भरत को क्षमा कर दिया, उन्हें गले से लगा लिया और भरत सारी रात फूट फूट कर रोते रहे। सुबह तक शत्रुघ्न को पता चल गया था कि कैकेयी के कान किसने भरे थे। मंथरा अयोध्या के घटनाक्रम से घबरा गई थी, छिप गई। कुछ दिनों से उसे किसी ने नहीं देखा था। भरत और शत्रुघ्न राम को वापस लाने पर मंत्रा मंत्रणा कर रहे थे। तभी शत्रुघ्न की दृष्टि बचकर निकलती मंथरा पर पड़ी और उन्होंने लपक कर उसके बाल पकड़ लिए और खींचते हुए भरत के सामने लाए। भरत को दासी की भूमिका बताई। शत्रुघ्न उसे जान से मार देने का उद्यत थे। भरत ने बीच बीच बचाव किया और मुनि वशिष्ठ अयोध्या का राज सिंहासन रिक्त नहीं देखना चाहते थे। वे खाली सिंहासन के खतरों से वे परिचित थे। उन्होंने सभा बुलाई और भरत और शत्रुघ्न को आमंत्रित किया। भरत ने कहा, वत्स तुम राजकाज संभाल लो, पिता के निधन और बड़े भाई के वन गमन के बाद यही उचित है। भरत ने महर्षि का आग्रह स्वीकार की कर लिया कर दिया, बोले अस्वीकार कर दिया और बोले, मुनिवर यह राज्य राम का है और वही उसके अधिकारी हैं, मैं यह पाप नहीं कर सकता। आप सब बन जाएंगे और राम को वापस लाएंगे और हम सब मिलकर के राम को मनाने के लिए जाएंगे और राम को मनाकर लाएंगे। तो चित्रकूट जाते हैं और तब श्री राम जो है चित्रकूट में रहते हैं और वहाँ जा भरत और भरत के साथ जो है वशिष्ठ और नगरवासी का और तीनों माताएं उनको मनाने के लिए जाते हैं। वन जाने के लिए सभी तैयार थे। भरत ने सबके मन की बात कही थी। सबकी इच्छा थी कि राम अयोध्या लौट आए और और सब लोग वहाँ जाने के लिए तैयार हो गए। अगली सुबह भरत सभी मंत्रियों और सभासदों के साथ वन के लिए चले। गुरु वशिष्ठ साथ थे, नगरवासी भी थे। अयोध्या की चतुरंगणी सेना तो तो थी ही। राम तब तक गंगा पार कर चित्रकूट पहुँच गए थे। वहाँ एक विश्राम, वहाँ एक आश्रम था और महर्षि भरद्वाज का। गंगा यमुना के संगम पर राम आश्रम में नहीं रहना चाहते थे ताकि महर्षि को असुविधा ना हो। महर्षि ने उन्हें एक पहाड़ी दिखाई, सुंदर स्थान, सुरम्य दृश्य, पर्णकुटी वहीं बनाई गई। पर्णकुटी मतलब होता है पत्तों की कुटिया, पत्तों से बनाई हुई कुटिया और वहीं रहने लगे। भरत को सूचना मिल गई थी, वे चित्रकूट ही आ रहे थे। पूरे दल बल के साथ सेना के चलने से आसमान धूल से अट गया, हर ओर कोलाहल था। वे श्रृंगवेरपुर पहुँचे और निषाद राज गुह को सेना देखकर सेना देखकर कुछ संदेह हुआ। वही राजमद में आकर भरत, उन्हें लगा कि कहीं राजमद में आकर के भरत राम पर आक्रमण करने तो नहीं आ रहे हैं। सही स्थिति पता चली तो उन्होंने भरत को की आगवानी की। गंगा पार करने के लिए देखते देखते 500 नावें जुटा ली और रास्ते में मुनि भरद्वाज का आश्रम पड़ा। उन्होंने भरत को राम का समाचार उन्होंने भरत को राम का समाचार दिया और वह मार्ग दिखाया जिधर से राम गए। वह पहाड़ी दिखाई जहाँ राम ने पर्णकुटी बनाई और अयोध्या वासियों ने रात आश्रम में ही बिताई। इस संतोष के साथ ही कि, कि राम अब दूर नहीं है। आगे जंगल घना था, सेना चली तो वन में खलबली मच गई और जानवर इधर उधर भागने लगे। पक्षियों ने अपना बसेरा छोड़ दिया। छोटी वनस्पतियाँ सेना के पांव तले कुचल गई। बड़े वृक्ष थरथरा उठे। राम और सीता पर्णकुटी में थे, लक्ष्मण पहरा दे रहे थे। कोलाहल सुन उन्होंने भी सुना और वे एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ गए देखने के लिए देखने के लिए कि मामला क्या है। लक्ष्मण ने देखा कि विराट सेना चली आ रही है। सेना का ध्वज जाना पहचाना था, अयोध्या की सेना थी। वे उत्तर की ओर से आगे बढ़ रहे थे। लक्ष्मण ने पेड़ से ही चीख कर कहा, भैया भरत सेना के साथ इधर आ रहे हैं, लगता है वे हमें मार डालना चाहते हैं ताकि एक छत्र राज कर सके। राम कुटी से बाहर आए। उन्होंने लक्ष्मण से को समझाया और भरत समझाया, भरत हम पर हमला नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा, वह हम लोगों से भेंट करने आ रहा होगा। राम ने कहा, भेंट के लिए सेना के साथ आने की का क्या उचित है? दो भाइयों के मिलन में सेना का क्या काम? लक्ष्मण अस्वस्थ नहीं थे, वे सेना पर आक्रमण करना चाहते थे। राम ने लेकिन उन्हें रोक दिया और राम ने उन्हें रोक दिया। वीर पुरुष धैर्य का साथ कभी नहीं छोड़ते, कुछ समय प्रतीक्षा करो। देखिए, हमें बाल राम कथा में जैसे हम रामायण पढ़ रहे हैं, हमें एक एक चीज़ सीखने का मौका मिलता है। देखिए, राम ने लक्ष्मण को क्या आदेश दिया? धैर्य रखने का। मनुष्य को संकट की घड़ी में क्या रखना चाहिए? धैर्य रखना चाहिए। ये हमें गुण हमें इससे प्राप्त होता है, हमें शिक्षा मिलती है, इसलिए इन शिक्षा को हमें अनुकरण करना चाहिए। रामायण पढ़ लेने मात्र से कुछ नहीं होता है। हम जब कोई भी ग्रंथ पढ़ते हैं तो उसके गुणों को ग्रहण करना चाहिए और जिस तरह श्री राम के गुण थे और उसी तरह हमें अपने शरीर में उन गुणों को अपनाना चाहिए। तो उन्होंने अभी लक्ष्मण को क्या कहा कि हमें संकट की घड़ी में क्या रखना चाहिए? धैर्य रखना चाहिए। कुछ समय प्रतीक्षा करो, इस प्रकार का उतावलापन उचित नहीं है। हमें उतावलापन कभी भी नहीं दिखाना चाहिए। भरत ने सेना पहाड़ी के नीचे रोक दी। नगरवासियों से भी वहीं ठहरने को कहा। कोलाहल थम गया। उसकी जगह जो है पुनः वन की नैसर्गिक शांति ने ले ली। भरत ने पहाड़ी को प्रणाम किया और शत्रुघ्न को साथ लेकर नंगे पाँव ऊपर चढ़े। पाँवों की गति अचानक बढ़ गई। भाई से मिलने की एक उत्कंठा थी, उत्कंठ प्रबल इच्छा, उत्कंठा मतलब प्रबल इच्छा थी, मिलने की प्रबल इच्छा थी। वे और प्रतीक्षा नहीं कर सकते थे। पहाड़ी पर दूर से उन्हें एक छवि दिखी। वह राम थे, शिला पर बैठे हुए थे। पास ही सीता और लक्ष्मण बैठे थे। भरत दौड़ पड़े और राम के चरणों में गिर पड़े। उनके मुँह से एक शब्द भी नहीं निकला। शत्रुघ्न ने भी राम की चरण वंदना की। बोले वे भी नहीं। उन्होंने दोनों को उठाकर सीने से लगा लिया और सबकी आँखों में आँसू थे। भरत साहस नहीं जुटा पा रहे थे। बड़े भाई को यह सूचना देने के का कि पिता दशरथ नहीं रहे। एक दुखद समाचार है भ्राता, बहुत कठिनाई से उन्होंने कहा, पिता दशरथ नहीं रहे, आपके आने के छठे दिन दुख में प्राण त्याग दिए। राम सन्न रह गए और शोक में डूब गए। राम को पता चला कि भरत के साथ केवल सेना नहीं आई है, नगरवासी आए हैं, गुरुजन हैं, माता है, कैकेयी भी हैं। और राम लक्ष्मण पहाड़ी से उतरकर उनसे भेंट करने आए, सबसे स्नेह से मिले और सीता को तपस्विनी के वेश में देखकर माताएँ दुखी हुईं। और राम ने कैकेयी को प्रणाम किया और सहज भाव से कैकेयी मन ही मन पछता रही थी। अगले दिन भरत ने राम से राजग्रहण का आग्रह किया, समझाया, विनती की कि अयोध्या लौट चले। राम इसके लिए तैयार नहीं हुए। पिता की आज्ञा का पालन अनिवार्य है। पिता की मृत्यु के बाद मैं उनका वचन नहीं तोड़ सकता। भरत को राज का समझाया और कहा कि अब तुम ही तुम ही गद्दी संभालो, यह पिता की आज्ञा है। राम भरत संवाद के समय मंत्री और सभासद वहाँ उपस्थित थे। मुनि वशिष्ठ भी। भरत बार बार राम से लौटने का आग्रह करते रहे। राम हर बार पूरी विनम्रता और दृढ़ता के साथ इसे अस्वीकार करते रहे। महर्षि वशिष्ठ ने कहा, राम, रघुकुल की परंपरा में राजा ज्येष्ठ पुत्र ही होता है। तुम्हें अयोध्या लौटकर अपना दायित्व निभाना चाहिए, इसी में कुल का मान है। इस तरह वशिष्ठ ने भी श्री राम को समझाया, लेकिन श्री राम ने उनकी बात को नहीं माना। उन्होंने पिता की आज्ञा को ही सर्वश्रेष्ठ बताया। राम ने बहुत संयत स्वर में कहा, चाहे चंद्रमा अपनी चमक छोड़ दे। अंडरलाइन कीजिए। राम ने बहुत संयत स्वर में कहा, चाहे चंद्रमा अपनी चमक छोड़ दे, सूर्य पानी की तरह ठंडा हो जाए, हिमालय शीतल ना रहे, समुद्र की मर्यादा भंग हो जाए, परंतु मैं पिता की आज्ञा से विरत नहीं हो सकता। मैं उन्हें मैं उन्हीं की आज्ञा से बनाया हूँ और उन्हीं की आज्ञा से भरत को राजगद्दी संभालनी चाहिए, इसलिए उन्हें भी राजगद्दी संभालनी चाहिए। भरत को अपनी राजगद्दी संभालनी चाहिए क्योंकि पिता को की यही आज्ञा है। राम किसी तरह लौटने को तैयार नहीं हुए। भरत के चेहरे पर निराशा के भाव थे, वे विफल हो गए थे। राम को मनाने के में आप नहीं लौटेंगे तो मैं भी खाली हाथ नहीं जाऊँगा, आप मुझे अपनी खड़ाऊँ दे दें, मैं चौदह वर्ष उसी की आज्ञा से राजकाज चलाऊँगा। भरत का यह आग्रह राम ने स्वीकार कर लिया और अपनी खड़ाऊँ दे दी। भरत ने खड़ाऊँ को माथे से लगाया और कहा, चौदह वर्ष तक अयोध्या का इन चरण पादुकाओं का शासन रहेगा। और सबको प्रणाम कर राम ने उन्हें चित्रकूट से विदा किया। राम की चरण पादुकाओं को एक सुसज्जित हाथी पर रखा गया। प्रतिहारी उस पर चमर डुलाते रहे। अयोध्या पहुंचकर भरत ने पादुका पूजन किया और कहा, ये पादुकाएँ राम की धरोहर हैं और मैं इनकी रक्षा करूँगा और इनकी गरिमा को आँच नहीं आने दूँगा। और भरत अयोध्या में कभी नहीं रुके। और तपस्वी के वस्त्र पहने और नंदीग्राम चले गए। अंडरलाइन कीजिए, कहाँ चले गए? तपस्वी के वस्त्र पहने और नंदीग्राम चले गए। जाते समय उन्होंने कहा, मेरी अब केवल एक इच्छा है, इन पादुकाओं को उन चरणों में देखूँ जहाँ उन्हें होना चाहिए। मैं राम के लौटने की प्रतीक्षा करूँगा चौदह वर्ष तक। और वे नंदीग्राम में रह करके राम के लौटने की प्रतीक्षा करते रहे। इस तरह हमने ये जाना कि भाई हो तो कैसा, भरत की तरह भाई हो, जो भाई जिसे राजगद्दी की कोई लालसा नहीं है, अपने भाई को मनाने के लिए चित्रकूट तक गए और पिता की आज्ञा के पालन हेतु उन्होंने राजगद्दी को संभाला और राम के चरण पादुकाओं को रख करके रख करके मतलब उन्होंने शासन को चौदह वर्ष तक संभाला और खुद तपस्वी के बेस में रह करके नंदीग्राम में रहे और उन्होंने राज राजमत राज का उपयोग, उपभोग उन्होंने अपने जीवन में नहीं किया और किस तरह उन्होंने, इसी तरह उन्होंने अपने भाई की का इंतज़ार किया। इस तरह जो है भाई को होना चाहिए। भाई हो तो भरत की तरह हो, जिस जिसे राजगद्दी की कोई इच्छा नहीं थी।